बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सिदरा इस्लामियत लाजमी के लिए। तो बच्चों आज हम करेंगे आपका जमात दहम का टेस्ट पेपर नंबर टू। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का टेस्ट पेपर स्टार्ट करते हैं। हाँ जी, तो बच्चों सबसे पहले जैसे कि हम करते आए हैं, आपका करेंगे हिस्सा मारूजी, जो कि होगा टोटल वक्त पंद्रह मिनट का और इसके नंबर होंगे टेन, जिसमें होंगे एमसीक्यूज। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा, उसकी ऑप्शंस को अच्छे से पढ़िएगा और उसके बाद जो आपको ऑप्शन सही लगे उस पर टिक करिएगा, क्योंकि अगर तो बाय मिस्टेक आपने गलत ऑप्शन पर टिक कर दिया और बाद में आपको रियलाइज़ हुआ कि आपने गलत ऑप्शन पे टिक किया है और आपने दोबारा से सही ऑप्शन पे टिक किया, तो उस एमसीक्यूज़ के मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। नंबर वन, मोमिनों उन लोगों से जिन पर अल्लाह गुस्सा हुआ है ना करो दोस्ती। तमाम काफिरों को दोस्ती के पैगाम भेजते हो और वो इस हक के जो तुम्हारे पास आया है मुनकर हैं। सूरतुल अहज़ाब की कितनी आयात हैं? तो सूरतुल अहज़ाब की हैं तिहत्तर आयात। नंबर चार है जी कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतर वो है जो फ़ायदे दे लोगों को। अपने किसी मुसलमान भाई को कोई तकलीफ ना पहुंचाई जाए ज़बान से। तुम काफिरों की तरफ दोस्ती के पैगाम भेजते हो पोशीदा दर पोशीदा। फिर है जी कि हज फ़र्ज़ है हर साहिब इस्तिताअत पर। नंबर आठ है जी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बाद गुमराह ना हो जाना कि आपस ही में मारने लगो पत्थर। नंबर नौ है जी कि जब मोमिनों ने दुश्मन के लश्करों को देखा तो उस चीज़ ने बढ़ा दिया हौसला हिम्मत। उस्वा हुस्ना के मायनी है अच्छा नमूना। तो ये था बच्चों आपका हिस्सा मारूजी। आपने अपने पंद्रह मिनट को बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज करना है ताकि आप अपना कोई भी मिनट ज़ाया नहीं करें। अब देखते हैं हम आपका सब्जेक्टिव पार्ट, जिसमें होंगे टोटल नौ क्वेश्चंस, यानी सवाल नंबर दो के होंगे टोटल नौ क्वेश्चंस और आपने उन नौ क्वेश्चंस में से कोई से भी छः मुख्तसर जवाबात तहरीर करने हैं। तो मैं आप सबको सजेस्ट करूंगी कि सबसे पहले तो आप अपने जो नौ के नौ क्वेश्चंस हैं उनको रीड आउट कर लें और उसके बाद जो मुख्तसर छः सवालात हों उनके जवाबात जो आपको बहुत अच्छे तरीके से आते हों उनको ही तहरीर करें।
सवाल नंबर एक देखते हैं जी कि ग़ज़वा अहज़ाब के मौके पर मुसलमानों ने अल्लाह ताला से किया हुआ वादा कैसे पूरा किया। तो इसका जवाब देखते हैं जी, जिसकी हेडिंग आप देंगे कि मुसलमानों से अल्लाह ताला का वादा। और जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि आपने हेडिंग देनी है एक डार्क कलर पेन के साथ, पेंसिल के साथ, कि उससे जब आप नीचे उसको एक्सप्लेन करें तो वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैंड राइटिंग में आए। तो हमने हेडिंग दी जी कि मुसलमानों से अल्लाह ताला का वादा। अहले ईमान ने ग़ज़वा अहज़ाब के मौके पर अल्लाह से किया हुआ वादा इस तरह पूरा किया कि ईमान कबूल करके अल्लाह से ये अहद किया कि हम इस्लाम के लिए अपनी जानो माल की कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। ग़ज़वा अहज़ाब के मौके पर मुसलमानों ने माल भी खर्च किया और अपनी जानों को ख़तरे में डालकर ये अहद पूरा करके दिखाया। फिर है जी नंबर दो कि सूरतुल अहज़ाब की आयात के हवाले से बताइए कि अल्लाह ताला ने अज़वाजुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किन दो बातों में से किसी एक को इख्तियार करने के बारे में क्या फरमाया, जिसकी हेडिंग जो कि हम जवाब में देंगे अज़वाजुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिदायत। तो बच्चों ये मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि जितनी भी हिदायत हैं उनको आप पॉइंट्स में एक्सप्लेन करें, like point number one, point number two, point number three करके, जिसमें नंबर वन है जी कि अगर तुम दुनिया की ज़िंदगी और उसकी ज़ीनत की दरख्वास्त कार हो तो आओ मैं तुम्हें कुछ माल दूं और अच्छी तरह से रुखसत कर दूं। नंबर दो है, और अगर तुम अल्लाह, उसके पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आखिरत के घर के तलबगार हो तो तुम में जो नेकियों करने वाली हैं उनके लिए अल्लाह ने अजर अज़ीम तैयार कर रखा है। फिर है जी सवाल नंबर तीन कि सूरतुल अहज़ाब की आयात में अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात को किन अहकाम व आदाब की तलकीन फरमाई, जिसके जवाब में हम हेडिंग देंगे अज़वाज मुतहरात को अहकाम व आदाब की तलकीन। उसके बाद आप इस क्वेश्चन को भी अपने पॉइंट्स में यानी point number one, point number two में एक्सप्लेन करेंगे। पॉइंट नंबर वन होगा जी कि ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेवों सरेह नाशाइस्ता अल्फाज कहकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईज़ा ना दो। नंबर दो है कि किसी अजनबी शख्स से नरम नरम बातें ना किया करो। नंबर तीन, और दस्तूर के मुताबिक साफ सीधी बात किया करो। नंबर चार, अपने घरों में ठहरी रहो। नंबर पाँच, दौरे जालियत की तरह सज धज ना दिखाती फिरो। नंबर छः, कि नमाज कायम करो, ज़कात दो और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करो।
नंबर सात है कि जी कुरान पाक की जो आयात और हिकमत की बातें तुम्हारे घरों में पढ़ी जाती हैं, उन्हें याद रखो। सवाल नंबर चार है जी कि ग़ज़वा अहज़ाब के मौके पर यहूदियों के जिस कबीले ने कुरैश मक्का का साथ दिया, उनके साथ क्या सलूक किया गया? जिसके जवाब में आप हेडिंग देंगे, अहले किताब से सलूक, और उसके बाद आप इस हेडिंग को एक्सप्लेन करेंगे। फिर है जी सवाल नंबर पाँच, लकत काना लकुम फ़ी रसूल उसवा हुस्ना का तर्जुमा तहरीर करें, जिसके जवाब में आप हेडिंग देंगे तर्जुमा, और उसका तर्जुमा है जी कि यकीनन तुम्हारे लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना है। फिर है जी सवाल नंबर छः, सूरतुल मुम्तहन की आयात की रोशनी में अहले ईमान का इस्लाम दुश्मन काफिरों के साथ क्या रवैया होना चाहिए, जिसके जवाब में आप हेडिंग देंगे अहले ईमान का कुफ्फार के साथ रवैया। अहले ईमान को हुक्म दिया गया है वो इस्लाम दुश्मन काफिरों को दोस्त और राजदां ना बनाएं और उनकी तरफ दोस्ती के पैगाम ना भेजें। फिर है जी सवाल नंबर सात कि सूरतुल मुम्तहन में दुश्मनान हक की किन बातों के सबब उन्हें दोस्त और राजदां बनाने से मना किया गया है। जवाब में आप हेडिंग देंगे दुश्मनान हक को दोस्त बनाने की मुमानियत। तो बच्चों इसको भी आप पॉइंट्स में लिख सकते हैं, लाइक पॉइंट नंबर वन और point number two. Point number one आप लिख सकते हैं कि तुम उनकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाते हो, हालांकि जो हक तुम्हारे पास आया है वो उसके मुनकर हैं। नंबर टू है कि उनका हाल ये है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तुमको इस वजह से शहर मक्का से जला वतन किया कि तुम अल्लाह ताला पर ईमान लाए हो। अब है जी सवाल नंबर आठ कि जब अहले कुफर मुसलमानों पर गलबा पा लेते हैं तो उनका अहले ईमान के साथ क्या सलूक होता है। जवाब में आप हेडिंग देंगे कि अहले कुफर का अहले ईमान के साथ सलूक। इसके बाद आप इसको एक्सप्लेन करेंगे। फिर हम देखते हैं जी अपना सवाल नंबर नौ, जो कि है कि सूरतुल मुम्तहन की आयात में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के किस उस्वा हुस्ना की पैरवी का हुक्म दिया गया है, जिसके जवाब में आप हेडिंग देंगे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का उस्वा हुस्ना की पैरवी का हुक्म। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का उस्वा हुस्ना ये था कि उन्होंने और उनके साथियों ने अपनी कौम से साफ साफ कह दिया था कि हम तुमसे और तुम्हारे उन माबूदों से जिनको तुम अल्लाह को छोड़कर पूजते हो उनसे बेजार हैं। हम ना तुम्हें हक पर मानते हैं और ना तुम्हारे दीन को, और हमारे और तुम्हारे दरमियान हमेशा के लिए खुली अदावत और दुश्मनी रहेगी जब तक तुम अल्लाह वाहिद पर ईमान ना ले आओ।
फिर है जी आपका सवाल नंबर दस, जिसमें आपको दी जाएगी एक आयत जिसका आपने करना होगा तर्जुमा तहरीर। तो मैं आपके लिए उसका तर्जुमा पढ़ देती हूँ, जिसके जवाब में आप हेडिंग देंगे तर्जुमा और फिर इन्वर्टेड कॉमाज में इस आयत का तर्जुमा तहरीर करेंगे। तर्जुमा है जी कि इन मोमिनों से बाज़ ऐसे हैं जो अपनी नज़रों से फारिग हो गए और बाज़ ऐसे हैं कि इंतज़ार कर रहे हैं। अब देखते हैं जब अपना सवाल नंबर तीन, जिसमें से भी आपने मज़ीद कोई से भी छः मुख्तसर जवाबात जो हैं वो तहरीर करने हैं। नंबर वन है जी कि खैरुन्नास बनने का बेहतरीन तरीका क्या है, जिसके जवाब में आप हेडिंग देंगे बेहतरीन इंसान, जिसको आप एक्सप्लेन करेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से कि लोगों में अच्छा वो है जो लोगों को नफ़ा देता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है जी कि हदीस के मुताबिक दुनिया में किस किस्म के लोगों को इज़्ज़त और कामयाबी नसीब होती है, जिसके जवाब में आप हेडिंग देंगे इज़्ज़त और कामयाबी। ये भी आप एक्सप्लेन कर सकते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक इरशाद से कि लोगों में अच्छा वो है जो लोगों को नफ़ा देता है। सवाल नंबर तीन है जी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक विरासत के बारे में क्या फरमाया है, जिसकी हेडिंग आप देंगे हक विरासत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों, अल्लाह ने मिरास में हर वारिस का जुदागाना हिस्सा मुकर्रर कर दिया है, इसलिए अब वारिस के हक में एक तिहाई से ज़्यादा है, वसीयत जायज़ नहीं है। सवाल नंबर चार है कि आ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुजरिम की सज़ा के बारे में क्या फरमाया, जिसके जवाब में आप हेडिंग देंगे मुजरिम की सज़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुजरिम की सज़ा के बारे में फरमाया, देखो मुजरिम अपने जुर्म का खुद ही जिम्मेदार है, ना बाप के बदले पकड़ा जाएगा और ना बेटे का बदला बाप से लिया जाएगा। सवाल नंबर पाँच है जी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हुज्जतुल विदा में इंसानी मसावात का दर्स किस तरह दिया, जिसके जवाब में आप हेडिंग दोगे इंसानी मसावात और फिर फर्दर आप उसको एक्सप्लेन करोगे। अब देखते हैं जी सवाल नंबर छः कि आ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजदूर के हकूक़ के बारे में क्या इरशाद फरमाया, जिसके जवाब में आप हेडिंग दोगे मजदूर के हकूक़ और फिर उसको एक्सप्लेन करोगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मजदूर को उसकी मजदूरी उसका पसीना खुश्क होने से पहले अदा कर दिया करो। सवाल नंबर सात है कि ग़ुलामों के साथ हुस्न सलूक के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, जिसके जवाब में आप हेडिंग दोगे ग़ुलामों के साथ हुस्न सलूक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने ग़ुलाम का ख्याल रखो।
एक और तर्जुमा आप लिख सकते हो कि जो तुम खाओ उसमें से उनको खिलाओ, जो तुम पहनो उसी में से उनको पहनाओ। अगर वो कोई ऐसी ख़ता करें जिसे तुम माफ़ ना करना चाहो तो अल्लाह के बंदो उन्हें फ़रोख्त कर दो और उन्हें सज़ा ना दो। फिर है जी सवाल नंबर आठ के हमसाए के हकूक़ के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास तौर पर क्या ताकीद फरमाई, जिसके जवाब में आप हेडिंग दोगे हमसाए के हकूक़। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम मुझे बार बार पड़ोसी के साथ हुस्न सलूक करने की ताकीद करते रहे, यहाँ तक कि मुझे गुमान होने लगा कि अल्लाह ताला हमसाए को विरासत में शरीक ना कर दें। सवाल नंबर नौ है जी कि बीमारों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया। जवाब में आप हेडिंग दोगे बीमारों के हकूक़। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीमारों की अयादत, देखभाल और खिदमत करने का हुक्म दिया। अब देखते हैं जी हम आपका सब्जेक्टिव पार्ट का सेक्शन नंबर टू, जो कि होगा सवाल नंबर तीन के दर्जे ज़ैल हदीस का तर्जुमा और तशरीह करें। तो बच्चों मैं पढ़ दूंगी आपके लिए इस हदीस का तर्जुमा और उसके बाद हम पढ़ेंगे तशरीह, और तशरीह के बाद मैं फर्दर आपको हेडिंग्स पढ़ के सुनाऊंगी जिसको आप खुद से तहरीर करेंगे। तर्जुमा है जी, जिसने बैतुल्लाह का हज और उसके मनासिक पूरे अदा किए और मुसलमान उसकी ज़बान और उसके हाथ से महफूज रहे तो उसके पहले गुनाह माफ़ कर दिए गए। इसकी तशरीह हम इस तरह लिख सकते हैं कि इस हदीस मुबारका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज की अहमियत और मुसलमान को अमन की अलामत ज़ाहिर किया है। उसके बाद आप हेडिंग दोगे हज का लग़वी मायनी, यानी ज़ियारत का इरादा करने के हैं। उसके बाद आप हेडिंग दोगे हज की तारीफ़। हज से मुराद मखसूस दिनों में ख़ास मनासिक ख़ास मकाम पर जाकर करना हज कहलाता है। उसके बाद आप हेडिंग दोगे अरकान इस्लाम। उसके बाद आप हेडिंग देंगे हज की फ़र्ज़ियत व अहमियत कुरान की रोशनी में। अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर नौ हिजरी को हज फ़र्ज़ किया। अल्लाह ताला का इरशाद है, लोगों पर ये अल्लाह ताला का हक है कि जो इसके घर तक पहुंचने की ताकत रखता हो वो उसके घर का हज करे। फिर आप हेडिंग दोगे बैतुल्लाह का तवाफ़, और साथ में आप इरशाद बारी ताला लिख सकते हो तर्जुमे के साथ, या आप चाहो तो उसका अरेबिक वर्जन भी लिख सकते हो। और वो लोग इस कदीम घर बैतुल्लाह का तवाफ़ करेंगे। अल्लाह ताला का एक और जगह इरशाद हुआ कि और हमने इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो मेरे घर को तवाफ़ करने वालों, एतकाफ़ करने वालों और रुकू सजूद करने वालों के लिए पाक कर दे।
उसके बाद आप हेडिंग देंगे हज के फ़राइज़। और बच्चों, जब आप हज के फ़राइज़ तहरीर करोगे तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप उनको पॉइंट्स में तहरीर करो, like point number one, point number two और फिर पॉइंट नंबर थ्री। नंबर वन है एहराम बांधना और नियत करना। नंबर टू है वकूफ़ अरफात। नंबर तीन है तवाफ़ ज़ियारत। उसके बाद आप हेडिंग दोगे हज की अहमियत और फ़र्ज़ियत अहदीस की रोशनी में, और उसके बाद आप इसको एक्सप्लेन करोगे अहदीस की रोशनी में। उसके बाद आप हेडिंग दोगे हज और गुनाहों से इज्तनाब। उसके बाद आप हेडिंग दोगे बैतुल्लाह के फ़ज़ाइल, जिसमें आप हेडिंग दोगे सबसे पहली मस्जिद का। हिजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से नकल किया, मैंने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन सी मस्जिद सबसे पहले ज़मीन पर बनाई गई? फरमाया मस्जिद हराम। अर्ज़ किया उसके बाद कौन सी? मस्जिद अक्सा। मैंने अर्ज़ किया इन दोनों के दरमियान कितना अरसा है? फरमाया चालीस साल। जिस जगह नमाज का वक्त हो जाए वहाँ नमाज अदा करो, वो ही मस्जिद है। उसके बाद आप हेडिंग दोगे पहली ज़मीन और पहला पहाड़, जिसके बाद आप हेडिंग दोगे हासिल कलाम, जिसको आप फर्दर एक्सप्लेन करोगे। आप इसमें हदीस की रोशनी में भी बहुत से एग्जाम्पल्स कोट कर सकते हो। फिर है जी हमारा सवाल नंबर पाँच कि दर्ज ज़ैल आयात का तर्जुमा करें। तो आपको पेपर में दी जाएंगी आयात जिनका आपने करना होगा तर्जुमा। तो यहाँ मैं आपके लिए अलिफ, बे और जीम का तर्जुमा पढ़ देती हूँ। अलिफ है जी कि ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों, तुम में से जो कोई सरीह नाशाइस्ता अल्फाज कहकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईज़ा देने की हरकत करेगी उसकी दो गुना सज़ा दी जाएगी। बे है जी और उनकी ज़मीन और उनके घरों और उनके मालों और उस ज़मीन का जिसमें तुमने पाँव भी नहीं रखा था तुमको वारिस बना दिया गया। जीम है जी कि अगर ये काफिर तुम पर कुदरत पालें तो तुम्हारे दुश्मन हो जाएंगे और एज़ा के लिए तुम पर हाथ चलाएं और ज़बानें भी, और चाहते हैं कि किस तरह तुम काफिर हो जाओ। सवाल नंबर छः है जी कि दर्ज ज़ैल में से किसी एक मुफस्सिल का जवाब दें। तो आपको दिए जाएंगे दो टॉपिक्स और उन दो टॉपिक्स में से आपने कोई एक आसान टॉपिक चूज करके उसको लिखना होगा पैराग्राफ्स की सूरत में और पैराग्राफ्स की हेडिंग की सूरत में। नंबर वन ऑप्शन देखते हैं जी कि हकूकुल इबाद की एक फहरिस्त बनाइए, जिसके जवाब में आप हेडिंग देंगे हक का लग़वी मायनी, उसके नीचे आप लिखेंगे हक की जमा हकूक है जिसके मायनी जिम्मेदारी है। उसके बाद आप हेडिंग देंगे हकूक का मफहूम। हकूक से मुराद वो जिम्मेदारियां होती हैं जो मुआशरे के अफराद पर उनके ज़ेर दस्त लोगों के लिए लाजिम होती हैं।
उसके बाद आप हेडिंग दोगे हकूकुल इबाद। हकूकुल इबाद से मुराद बंदों के हकूक हैं जो उनके खालिक ने उन पर लाजिम किए हैं, ताकि इंसानियत हुस्न मुआशरत से मुस्तफ़ीद हो सके। इसके बाद आप कोई भी हदीस का रेफरेंस इस पैराग्राफ में ऐड कर सकते हैं। फिर आप हेडिंग देंगे जी हकूकुल इबाद की फहरिस्त दर्जे ज़ैल हैं, और जब आप फहरिस्त लिखेंगे तो आप लिखेंगे पॉइंट्स में। नंबर वन, इंसान के बुनियादी हकूक। नंबर टू, वालदैन के हकूक। नंबर थ्री, औलाद के हकूक। नंबर फोर, बीमारियों के हकूक। नंबर पाँच, औरतों के हकूक। नंबर छः, हमसायों के हकूक। नंबर सात, मुलाजिमों के हकूक। नंबर आठ, जंगी कैदियों के हकूक। नंबर नौ, मजदूरों के हकूक। नंबर दस, रिश्तेदारों के हकूक। नंबर ग्यारह, असातिज़ा के हकूक। नंबर बारह, गैर मुस्लिमों के हकूक। नंबर तेरह, आका और गुलामों के हकूक। उसके बाद आप हेडिंग दोगे इंसान के बुनियादी हकूक और फिर आप इसको फर्दर एक्सप्लेन करोगे। फिर आप हेडिंग दोगे वालदैन के हकूक। इसमें आप कोई भी रेफरेंस दे सकते हो इसी टाइटल से रिलेटेड। फिर आप हेडिंग दोगे जी कि औलाद के हकूक। उसके बाद आप हेडिंग दोगे तहफ़्फ़ुज़ हयात। फिर आप हेडिंग देंगे लड़कियों को जिंदा दरगोर करने की मज़म्मत, जिसमें आप लिख सकते हो अल्लाह ताला ने लड़कियों को जिंदा दफन करने की मज़म्मत फरमाई। अल्लाह ताला का फरमान है, और जब जिंदा दफन की जाने वाली लड़की से पूछा जाएगा कि वो किस जुर्म में कत्ल हुई। उसके बाद आप हेडिंग दोगे औरतों से जिन अमूर पर बैत लेते, जिसके बाद आप हेडिंग दोगे रज़ाअत। रज़ाअत के मायनी है दूध पिलाना, इसकी मुद्दत दो साल है। फिर आप हेडिंग देंगे औलाद के हकूक आ हदीस की रोशनी में, जिसमें आप कोई सी भी दो हदीस का तर्जुमा बयान कर सकते हैं। उसके बाद आप हेडिंग देंगे औलाद की तालीमो तरबियत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान कि अपनी औलाद की इज्जत करो और उनकी अच्छी तरबियत करो। उसके बाद आप हेडिंग देंगे अकीका और ख़तना। उसके बाद आप हेडिंग देंगे हकूक ज़ौजैन के हकूक, जिसके बाद आप कोई सी भी अहदीस की रोशनी में इससे रिलेटेड बयान कर सकते हैं तर्जुमा। और औरतों का भी हक ऐसा है कि मर्दों का उन पर हक है, दस्तूर के मुआफिक, और मर्दों को औरतों पर फजीलत है। फिर आप हेडिंग देंगे हकूक ज़ौजैन हदीस की रोशनी में, जिसमें आप लिख सकते हैं कोई सा भी एक फरमान। मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप एटलीस्ट तीन अहदीस ज़रूर कोट करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है जी कि तेरी बीवी का भी तुझ पर हक है।
तुम में से बेहतर वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतर हो। उसके बाद आप हेडिंग दोगे जी कि रिश्तेदारों के हकूक, जिसको आप फर्दर एक्सप्लेन करोगे। फिर आप हेडिंग दोगे जी गुलामों के हकूक कुरान की रोशनी में। उसके बाद आप हेडिंग देंगे हमसायों के हकूक। उसके बाद आप हेडिंग दोगे हमसायों के हकूक कुरान की रोशनी में। फिर हमसायों के हकूक हदीस की रोशनी में, जिसमें से आप कोई सी भी दो अहदीस का तर्जुमा इस टॉपिक से रिलेटेड कोट कर सकते हो। फिर आप हेडिंग दोगे गैर मुस्लिमों के हकूक, जिसके बाद आप हेडिंग दोगे गैर मुस्लिमों के हकूक कुरान की रोशनी में। उसके बाद आप हेडिंग दोगे गैर मुस्लिमों के हकूक हदीस की रोशनी में। फिर आप हेडिंग दोगे बीमारों के हकूक, जिसमें आप कोई सी भी हदीस का रेफरेंस कोट कर सकते हो कि जिसने मरीज़ की अयादत की, जब तक वो वापस ना लौटे तब तक वो जन्नत के बाग में है। उसके बाद आएंगे जी मज़दूरों के हकूक, फिर आएंगे जी यतीमों के हकूक। उसके बाद है जी आपका सवाल नंबर दो, यानी हमने जो पहला हमें ऑप्शन दिया गया था हमने पढ़ा उसको, अब हम देखेंगे अपना ऑप्शन नंबर टू। तो अगर तो आपको ऑप्शन नंबर वन इजी लगेगा आप उसको एक्सप्लेन करें, और जो मैं अब पढ़ने वाली हूँ अगर तो आपको वो इजी लग, लगेगा तो वो आप विद हेडिंग्स एक्सप्लेन करेंगे। तो फिर है जी कि खुतबा हुज्जतुल विदा की रोशनी में औरतों के हकूक और उनके फ़राइज़ तहरीर करें, जिसके जवाब में आप एक्सप्लेन कर सकते हैं कि दीन इस्लाम इंसानी हकूक का सबसे बड़ा अलम बरदार है। तमाम अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम ने इंसानी आज़ादी और उनके हकूक़ व फ़राइज़ पर बेहद ज़ोर दिया है, और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी मज़ीद ताकीद की है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का निचोड़ खुतबा हुज्जतुल विदा में सिमट कर रह गया है। यूँ जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रकू कूज़े में बंद कर दिया। जिसके बाद आप हेडिंग दोगे जी कि खुतबा हुज्जतुल विदा में औरतों के हकूक़ व फ़राइज़ पर रोशनी, जिसको आप एक्सप्लेन कर सकते हो विद इन वन और टू लाइंस। उसके बाद आप हेडिंग दोगे हक मेहर, जिसमें आप कोई भी इरशाद बारी ताला का रेफरेंस ऐड कर सकते हो। मैं एक आपके लिए पढ़ देती हूँ, और औरतों को उनका हक मेहर खुश दिली से दिया करो। फिर है जी हेडिंग नान नफका, जिसको आप एक्सप्लेन करोगे। उसके बाद आप हेडिंग दोगे मीरास का हक। इस्लाम ने शौहर की वफात पर उसकी जायदाद में बीवी का भी हिस्सा मुकर्रर किया है। अल्लाह ताला का इरशाद है और उन बीवियों के लिए चौथा हिस्सा है, और इसमें जो तुम छोड़ो अगर तुम्हारी औलाद नहीं है, और अगर औलाद हो तो फिर उनके लिए आठवां हिस्सा है।
फिर आप हेडिंग दोगे राजदारी, उसके बाद आप हेडिंग दोगे हुस्न सलूक, जिसको आप फर्दर एक्सप्लेन करोगे, जिसमें आप एक या दो अहादीस का भी रेफरेंस कोट कर सकते हो। मैं एक आपके लिए पढ़ देती हूँ कि तुम में से बेहतर वो हैं जो अपनी बीवियों के साथ बेहतर हैं। उसके बाद आप हेडिंग देंगे अदलो इंसाफ, फिर आप हेडिंग देंगे जिंदगी का हक, उसके बाद आप हेडिंग देंगे तालीमो तरबियत। दीन इस्लाम ने औरत की तालीम और तरबियत को फ़र्ज़ का दर्जा दिया है, जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, इल्म की तलब हर मुसलमान यानी मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। उसके बाद आप कोई सी भी हदीस की कोटेशन, कोई भी हदीस का रेफरेंस दे सकते हैं। फिर आप हेडिंग देंगे गवाही हक, उसके बाद आप हेडिंग देंगे खुला का हक, और उसके बाद आप हेडिंग देंगे कि खुतबा हुज्जतुल विदा की रोशनी में औरतों के क्या क्या फ़राइज़ हैं, जिसमें आप फर्दर हेडिंग देंगे औलाद की तालीम व तरबियत। की नेक्स्ट हेडिंग है अतात व खुशनुदी, जिसमें आप कोई भी रेफरेंस दे सकते हैं किसी भी अहादीस का इस टाइटल से रिलेटेड। और उसके बाद होगी आपकी लास्ट हेडिंग जो कि है कि राजदारी। बीवी का फ़र्ज़ है कि वो अपने शौहर के राज अफशा ना करे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स जन्नत में दाखिल नहीं होगा जो अपने राज अफशा करता है। अल्लाह ताला का फरमान है, वो बीवियां तुम्हारे लिए लिबास हैं और तुम उनका लिबास हो। जितना खामद और बीवी एक दूसरे का लिबास हैं, इसी तरह वो एक दूसरे के राजों में लिबास के मिसल हैं। क़यामत के दिन बदतरीन शख्स बीवी के राजों को अफशा करने वाला होगा। तो स्टूडेंट्स, आज हमने किया आपके जमात दहम का टेस्ट पेपर नंबर टू, जिसमें हमने किया पहले हिस्सा मारूजी जो कि था एमसीक्यूज़ का पार्ट, जिसका टोटल टाइम आपको मिलेगा 15 मिनट्स यानी कि 15 मिनट। फिर हमने किया जी आपका सब्जेक्टिव पार्ट, जिसके थे दो सेक्शंस, और उसका कुल वक्त आपको मिलेगा एक घंटा और 45 मिनट। तो ये अब आपकी समझदारी में है कि आपने ये दो घंटे किस तरीके से यूटिलाइज करने हैं और किस तरीके से अपना पेपर अच्छे तरीके से सॉल्व करना है। ओके स्टूडेंट्स, अपना बहुत ख्याल रखें, अपने पेपर की बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करें। Best of luck, stay happy and stay safe. अल्लाह हाफिज़।